हेलो एवरीवन, welcome है आपका मेरी किचन में। आज मैं आपको अमृतसरी पिंडी छोले बनाना बताऊंगी। तो फ्रेंड्स, सारे टिप्स फॉलो कीजिए और ये अमृतसरी पिंडी छोले बहुत ही टेस्टी बनेंगे। तो इस तरीके से अगर आप छोले बनाएंगे तो आप खाते ही रह जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इसको बनाना। तो छोले बनाने के लिए मैंने ये काबुली चने लिए थे इस तरीके के, और इनको मैंने रात भर पानी में भिगो लिया था। तो मैंने ये 500 ग्राम चने लिए थे और ये हमारे जो छोले हैं अच्छे से फूल गए हैं। तो अब हम जो इसका ये पानी है जो हमने रात भर पानी में भिगोए थे, इस पानी को हम निकाल लेते हैं क्योंकि ये पानी काफ़ी पीला हो जाता है। तो मैंने इन छोलों का पानी निकाल लिया है और अब मैं इसमें दूसरा पानी डाल देती हूँ। ये मैंने एक गिलास पानी डाल दिया इसमें। एक, एक बड़ी चम्मच मैंने इसमें नमक डाल दी है और ये दो मैंने तेज मैंने तेज पत्ता लिया था, इसको डाल दिया इसमें। और ये ली है मैंने तीन चार लौंग ली हैं, ये भी इसमें डाल दी है और कुकर का ढक्कन लगा दूंगी। तो फ्रेंड्स, ऐसे तेज़ पत्ता और लौंग डालने से हमारे छोले में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। गैस का फ्लेम ऑन किया और इस पर मैंने कुकर रख दिया है। तो कुकर में अब हम चार से पाँच सीटी आने देंगे। चार पाँच सीटी में हमारे छोले अच्छे से पक जाएंगे। तो इतने हमारे छोले पक रहे हैं तो ये हम तड़के की तैयारी कर लेते हैं। तो ये मैंने तीन बड़े साइज़ के टमाटर लिए हैं, ये दो मैंने प्याज ली है और एक, एक मैंने लहसुन लिया है ये, और थोड़ा सा अदरक लिया है। तो इन सबको हम काट लेते हैं। तो मैंने इन्हें चाकू से छोटे छोटे पीस में काट लिया है और अब मैं इसको मिक्सी में ग्राइंड कर लेती हूँ। तो सबसे पहले हम प्याज, लहसुन और अदरक को ग्राइंड कर लिया हमने। तो इसको भी हम निकाल लेते हैं एक कटोरी में और टमाटर को भी मिक्सी में ग्राइंड कर लेते हैं। तो कुकर में भी हमारी चार पाँच सीटी आ गई हैं। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और कुकर का प्रेशर भी निकल गया और हम चेक कर लेते हैं एक बार। तो छोले हमारे अच्छे से पक चुके हैं। जब हम हाथ से दबा कर देख लिया है, ये अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। तो हम थोड़े से छोले पीस लेते हैं इस तरह चमचा मारकर, जिससे कि हमारी जो छोले की तरी बनेगी वो एकदम गाढ़ी बनेगी। तो गैस का फ्लेम ऑन करके मैंने इस पर एक कढ़ाई रख दी है और कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा तेल डाला है। ये मैंने कुछ काली मिर्च, लौंग और ये मैंने इलायची ली है, इनको मैंने थोड़ा सा कूट लिया है। इस तरह दरदरा सा कूट लेने से हमारे जो छोले में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो ये मैंने इसको डाल दिया।
जैसे ही हमारा ये मसाला थोड़ा सा भुन जाता है, इसके बाद हमने इसमें ये अदरक, लहसुन और प्याज डाल दिया। एक चम्मच हमने इसमें जीरा डाल दिया है। इन सब मसालों को हम अच्छे से भून लेंगे। इन्हें हमें मीडियम फ्लेम पर ही भूनना है। मसाला अच्छे से भुन गया है और अब मैंने इसमें एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाला है। तो फ्रेंड्स, काली मिर्च भी हमारे छोले में बहुत ही अच्छा टेस्ट लाती है। एक चम्मच मैंने इसमें धनिया पाउडर डाला है और ये मैंने थोड़ा सा इसमें बेकिंग सोडा डाला है। तो फ्रेंड्स, ये सारे टिप्स आप अगर फॉलो करेंगे तो हमारे जो छोले बहुत ही टेस्टी बनेंगे। तो अब मैंने इसमें टमाटर की प्योरी डाल दी है। एक चम्मच मैंने इसमें हल्दी पाउडर डाल दिया है और थोड़ी सी मैंने लाल मिर्च पाउडर डाली है, क्योंकि मिर्च हम में हम कम डालते हैं सब्ज़ी में। अगर आप ज़्यादा मिर्च खाना पसंद करते हैं तो थोड़ी इसकी मात्रा और बढ़ा सकते हैं। एक चम्मच गरम मसाला डाल दिया है। तो इस मसाले को हम थोड़ी देर और भून लेते हैं। जैसे ये मसाला हमारा थोड़ा सा अच्छे से भुन गया तो इसके बाद हम इसमें एक बड़ी चम्मच भर के मलाई डाल देते हैं। तो फ्रेंड्स, मलाई डालने से हमारे जो ये छोले बिल्कुल एकदम अमृतसरी छोले बनेंगे। खाने में जो इनका टेस्ट आएगा वो बहुत ही अच्छा आएगा। मार्केट से भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी छोले बनेंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप भी छोले बनाए। ये मैंने थोड़ा सा चाय पत्ती का पानी पका लिया था, इससे हमारे छोले में बहुत ही सुंदर कलर आता है। तो ये हमने इसमें चाय की पत्ती का पानी डाल दिया और पानी को डालकर अच्छे से इसमें मिक्स कर दिया है। तो इसे थोड़ा सा और पका लेते हैं और अब हम इसमें थोड़ा सा हींग डालेंगे। हींग को डालकर इसमें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो चाय की पत्ती का पानी डालने से जो हमारे छोले का कलर आएगा वो बहुत ही बेहतरीन आएगा। तो अब मैंने इसमें छोले डाल दिए। तो मैंने इसमें इसे आधे छोले अच्छे से मैंने इसको उस चमचे से पीस लिया था। तो ऐसा करने से फ्रेंड्स हमारे जो ये छोले एकदम बहुत ही अच्छे बनते हैं और इसकी जो तरी रहती है वो बहुत ही गाढ़ी रहती है। तो अब हम इनको थोड़ी देर पकने देंगे। तो इसको मैंने पाँच मिनट अच्छे से पका लिया है।
तो आपने देखा फ्रेंड्स, कितने अच्छे छोले हमारे बनके तैयार हो गए हैं। अमृतसरी छोले पिंडी वाले बनके तैयार हो गए हैं। तो अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। तो मैंने इसको एक बड़े बाउल में निकाल लिया है। तो फ्रेंड्स, आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। और हमारी इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। अब मिलती हूँ अगली वीडियो में अगली रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।